आगे अब हम डिस्कस करेंगे वियोग रस के बारे में, ठीक है। इससे पहले हमने श्रृंगार रस और संपूर्ण रसों के बारे में भी चर्चा कर ली है, तो आप उन्हें भी देख सकते हो ढंग से। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वियोग रस के बारे में। तो अगला प्रश्न है, प्रश्न में प्रयुक्त रस के लिए सही विकल्प का हमने चयन करना है। तो प्रश्न पूछा गया है, हे खग मृग हे मधुकर स्नैनी, तुम देखी सीता मृग नैनी। तो बताना है जो ये पंक्तियां हैं यहाँ पर कौन सा रस प्रयोग में लाया गया है। विकल्प में है करुण रस, रौद्र रस, संयोग श्रृंगार रस या वियोग श्रृंगार रस। तो चलिए सही विकल्प का चयन करें, यहाँ पर क्या आएगा। तो यहाँ पर जो सही विकल्प आएगा तो वो आएगा विकल्प डी, वियोग श्रृंगार रस का प्रयोग इन पंक्तियों में किया गया है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं, यहाँ पर डी सही विकल्प होगा। उक्त पंक्तियों में वियोग श्रृंगार रस है। इसमें भगवान राम सीता के वियोग में दुखी होकर जंगल के पशु पक्षियों से सीता जी के विषय में पूछते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स का विरोधी है। तो बताना है बीभत्स रस का विरोधी कौन सा है। विकल्प में है भयानक, वीर, श्रृंगार या करुण। तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा विकल्प सी, श्रृंगार रस बीभत्स का विरोधी हो जाएगा। ठीक है, बाकी भयानक, वीर और करुण इसके विरोधी नहीं होंगे। ठीक है, चलिए देख लेते हैं आगे। यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या दी गई है, व्याख्या को देख लेते हैं। बीभत्स का स्थायी भाव जुगुप्सा या घृणा से संबंधित है। इसका विरोधी रस श्रृंगार है, जिसका स्थायी भाव है रति। भयानक रस का स्थायी भाव भय है, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह तथा करुण रस का स्थायी भाव शोक है। इसका ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये। अगले प्रश्न में जाने से पहले आपको बता दूं, Exam vivechna के द्वारा एक Paid व्हाट्सएप ग्रुप लॉन्च कर दिया गया है। अगर आप लोग उसके मैंबर बनना चाहते हो तो eight two one nine three one two one two nine पे संपर्क साधिए। ठीक है ना, आपने व्हाट्सएप मैसेज करना है, आपके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको दे दिए जाएंगे। आपको बता देता हूँ, आप अगर इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ेंगे तो यहाँ पर आपको मान लीजिए जो ये लेक्चर आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, और जो प्रतिदिन आपको करंट अफेयर मिलता है, डेली जीके के क्वेश्चन मिलते हैं, एचपी जीके के क्वेश्चन मिलते हैं, ये सभी सुविधाएं आपको उस व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएंगी। बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा बच्चे उसके साथ जुड़ चुके हैं। अगर आप लोग भी जुड़ना चाहते हो तो दिए गए नंबर से संपर्क करिए, व्हाट्सएप आपने करना है। ठीक है ना, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब अगला प्रश्न पूछा गया है बत्तीस, अखियां हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची ए बतियां सुनी रूखी। उपयुक्त पंक्तियों में से कौन सा रंग रस का प्रयोग किया गया है? जो पंक्तियां हैं बताना है यहाँ पर कौन सा रस का प्रयोग किया गया है। विकल्प में है वीर रस, वियोग श्रृंगार रस, शांत रस या संयोग श्रृंगार रस। तो चलिए सही विकल्प का चयन करें, यहाँ पर क्या आएगा? तो जो ये प्रस्तुत पंक्तियां हैं यहाँ पर आएगा शांत रस, ठीक है ना, सी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा, सी नहीं बी होगा यहाँ पर, ठीक है, इसका ध्यान रखिए, बी सही विकल्प हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या भी दी गई है, व्याख्या को देख लेते हैं। अखियां हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची ए बत्तियां सुनी रूखी। इसमें वियोग श्रृंगार या वियोग रस का वर्णन किया गया है, क्योंकि हरि के दर्शन के लिए आंखें तरस रही है नायिका की। सूरसागर का यह पद्यांश गोपियों की विरह दशा का मार्मिक वर्णन किया गया है इनमें, ठीक है। तो थर्टी टू का यहाँ पर सही विकल्प बी होगा, सी नहीं, इसका भी ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है तैंतीस, निस्दिन बरसत नयन हमारे। तो जो ये पंक्तियां हैं बताना है यहाँ पर कौन सा रस प्रयोग में लाया गया है। तो विकल्प आपके समक्ष दिए गए हैं करुण रस, रौद्र रस, वियोग श्रृंगार रस या अद्भुत रस। तो सही विकल्प का आपने चयन करना है, यहाँ पर क्या आएगा? तो जो ये पंक्तियां हैं निसी दिन बरसत नयन हमारे, तो यहाँ पर जो सही विकल्प आएगा तो वो आएगा विकल्प सी, वियोग श्रृंगार का यहाँ पर वर्णन किया गया है, सी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या दी गई है, व्याख्या को भी देख लेते हैं। निशिदिन बरसत नयन हमारे में वियोग श्रृंगार है, जहाँ नायक और नायिका के विरह का वर्णन होता है, वियोग श्रृंगार उसे कहा जाता है। किसी प्रिय व्यक्ति की मृत्यु से उत्पन्न शोक करुण रस होता है। क्या है? किसी प्रिय व्यक्ति की मृत्यु से उत्पन्न शोक करुण रस होता है। जैसे शोक विकल सब रोहू रानी, रूपशील बल तेज बखानी। जहाँ शत्रु के अनुचित कार्यों को देखकर मन में क्रोध की भावना उत्पन्न हो उसे रौद्र रस कहते हैं। जैसे जो तुम्हारे अनुशासन पावो कुंदुक ईब ब्राह्मण उठावो। तो यहाँ पर कौन सा रस होगा? तो यहाँ पर होगा रौद्र रस, ठीक है, इसका भी ध्यान रखिएगा। चलिए अब आगे देख लेते हैं। अब आगे हम डिस्कस करेंगे हास्य रस को, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हास्य रस का स्थायी भाव क्या है। पहला ही प्रश्न पूछा गया है चौंतीस, हास्य रस का स्थायी भाव क्या होगा? विकल्प में है हास, रति, रौद्र या बीभत्स। तो चलिए सही विकल्प का चयन करें, यहाँ पर क्या आएगा? तो सही विकल्प जो यहाँ पर होगा तो वो होगा विकल्प ए, हास्य रस का स्थायी भाव हास हो जाता है, ए यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। आगे इसकी थोड़ी सी व्याख्या भी दी गई है, व्याख्या को भी देख लेते हैं।
व्याख्या है, हास्य रस का स्थायी भाव हास होगा। हिंदी में स्थायी भावों की संख्या है नौ, याद रखिएगा हिंदी में स्थायी भावों की संख्या कितनी है? नौ। इसी के साथ अगर पूछा जाए हिंदी में रसों की संख्या कितनी है तो वो भी नौ हो जाएगी। तो कई बार ये प्रश्न सीधा सीधा बनता है कि जो भरत मुनि थे उनके द्वारा रसों की संख्या कितनी मानी गई है या स्थायी भावों की संख्या कितनी मानी गई है, तो उनके द्वारा मानी गई थी आठ। इसका भी ध्यान रखना है आपने, ठीक है। चलिए देख लेते हैं आगे रस और स्थायी भाव कौन कौन से हैं और किस प्रकार से हैं। जो श्रृंगार रस है इसका स्थायी भाव होगा रति, याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। जो श्रृंगार रस है इसका स्थायी भाव रति होगा। इसके पश्चात जो हास्य रस है इसका हो जाएगा स्थायी भाव हास, और जो करुण रस है इसका स्थायी भाव शोक हो जाएगा, और जो रौद्र रस है इसका स्थायी भाव क्रोध हो जाएगा, और जो वीर रस है इसका उत्साह हो जाएगा, भयानक रस का भय हो जाएगा, बीभत्स रस का जुगुप्सा हो जाएगा, अद्भुत रस का आश्चर्य हो जाएगा और शांत रस का निर्वेद हो जाएगा। इसे कहीं पर नोट करिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका एक नंबर अवश्य बनता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अब अगले प्रश्न को देखने से पहले आपको ये दिखा देता हूँ, हमारी टीम के द्वारा पीजीटी हिंदी, LT commission और LT TET के लिए कोर्स लॉन्च कर दिए गए हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप संपर्क कर सकते हो। संपर्क सूत्र के लिए आपके पास नंबर दिया गया है eight two one nine three one two one two nine. इसमें आप व्हाट्सएप करिए और आपके सभी डाउट्स या आपके प्रश्नों के उत्तर दे दिए जाएँगे, ठीक है ना। संपर्क अवश्य कीजिएगा, आपको इन कोर्स से अवश्य लाभ मिलेगा। तो चलिए अब जाते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। तो अब आगे हम डिस्कस करेंगे करुण रस के बारे में, ठीक ना। करुण रस, तो प्रश्न है पहला पैंतीस, देखी सुदामा की दीन दशा करुणा करी के करुणानिधि रोए में कौन सा रस होगा? विकल्प में है वियोग श्रृंगार रस, रौद्र रस, करुण रस या शांत रस। तो यहाँ पर जो पंक्तियां हैं इनमें होगा करुण रस। तो जब भगवान श्री कृष्ण सुदामा जी की दीन दशा और करुण स्थिति को देखते हैं तो वो रोने लगते हैं। इसमें जो रस होगा तो वो होगा सी, करुण रस, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या भी दी गई है, व्याख्या को भी देख लेते हैं। देखिए सुदामा की दीन दशा करुणा करी के करुणानिधि रोए में करुण रस है। इसमें भगवान श्री कृष्ण अपने मित्र सुदामा की दशा देखकर अपने आंसू बहा रहे हैं। जहाँ नायक और नायिका के विरह बिछड़ने का वर्णन हो वहाँ वियोग श्रृंगार होता है। क्या है दोस्तों, जहाँ नायक और नायिका के बीच विरह या विछुड़न होता है तो वहाँ पर वियोग श्रृंगार होगा। जैसे हे खगमृग, क्या है, हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। तो यहाँ पर जैसे भगवान श्री राम पक्षियों से पूछ रहे हुए पूछ रहे हैं, हे पक्षियों क्या आपने सीता को देखा है कहीं पर? तो यहाँ पर वियोग श्रृंगार रस होगा और जो उपयुक्त पंक्तियां हैं यहाँ पर होगा आपका करुणा, करुणा रस या करुण रस, ठीक है। इसका ध्यान रखिए, महत्वपूर्ण है ये भी।
अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है छत्तीस, करुण रस का स्थायी भाव क्या है? विकल्प में है उत्साह, शोक, रति या हास्य। तो अभी पीछे मैंने आपको इसका उत्तर बता दिया था, अगर आपने ढंग से देखा होगा तो आप सही विकल्प का चयन करेंगे यहाँ पर। तो चलिए सही विकल्प का चयन करें, क्या आएगा यहाँ पर? तो यहाँ पर जो करुण रस का स्थायी भाव होगा तो वो हो जाएगा आपका विकल्प बी, शोक। तो थोड़ी सी व्याख्या यहाँ पर दी गई है, व्याख्या को देख लेते हैं। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति होता है और हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सैंतीस, प्रिय वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुखजल निधि में डूबी का सहारा कहाँ है? तो बताना है इन पंक्तियों में किस रस का प्रयोग किया गया है। विकल्प में श्रृंगार, रौद्र, करुण या शांत। तो सही विकल्प का यहाँ पर चयन करना है। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा सैंतीस का सी, करुण रस का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं व्याख्या। किसी प्रिय व्यक्ति के चीर विरह अथवा इच्छित वस्तु की अप्राप्ति से उत्पन्न होने वाले शोक आदि भाव के सम्मिश्रण को करुण रस कहते हैं। अर्थात शोक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से करुण रस की दशा प्राप्त होती है। अतः प्रश्नगत पंक्तियों में करुण रस का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है अठतीस, पूछा गया है निम्न में से किस रस का स्थायी भाव शोक है? अभी हमने इसे डिस्कस करा है, आशा करूँगा सभी इसका सही उत्तर ही चयन करेंगे। विकल्प में है रौद्र, वीर, करुण या भयानक। तो अठतीस का सही विकल्प क्या होगा? तो सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा विकल्प सी, जो आपका शोक है इसका स्थायी भाव करुण हो जाएगा। तो चलिए आगे देख लेते हैं व्याख्या। करुण रस का स्थायी भाव आपका शोक होता है। किसी प्रिय व्यक्ति के चीर विरह अथवा इच्छित वस्तु की अप्राप्ति से उत्पन्न होने वाले शोक आदि भाव सम्मिश्रण को करुण रस कहते हैं। अगला प्रश्न है उनतालीस, करुण रस का स्थायी भाव क्या होगा? तो सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा, शोक। तो यहाँ पर थोड़ी सी आपकी फिर से ये स्थायी भाव और रस के बारे में बताया गया है, इसको देख लीजिएगा, मैंने पहले ही आपको बता दिया है। चलिए अब अगला प्रश्न देख लेते हैं।
तो इसमें भी पूछा गया है करुण रस का स्थायी भाव होगा, तो ये हो जाएगा विकल्प बी शोक। ठीक है, तो यहाँ पर भी थोड़ी सी व्याख्या दी गई है, तो इसे भी आप देख लीजिएगा, पिछले प्रश्न के अकॉर्डिंग ये व्याख्या है। अगला प्रश्न फिर से इसी प्रकार का है, निम्न में से किस रस का स्थायी भाव शोक है? तो ये हो जाएगा विकल्प सी करुण का। ठीक है, सी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी सी व्याख्या भी दी गई है, व्याख्या को देख लेते हैं। करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है। किसी प्रिय व्यक्ति के चीर विरह अथवा इच्छित वस्तु की अप्राप्ति से उत्पन्न होने वाले शोक नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव एवं संचारी भाव के सम्मिश्रण से करुण रस की निष्पत्ति होती है या निष्पत्ति करता है। ठीक है।